साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। साथियों आज की video REET level second English के कैंडिडेट्स के लिए रहने वाली है। रीट लेवल सेकंड इंग्लिश के वो कैंडिडेट्स जिन्होंने 27 फरवरी 2023 को इंग्लिश के रूप में एग्ज़ाम दिया था। तो साथियों अगर आप रीट लेवल सेकंड इंग्लिश के स्टूडेंट्स हो तो आप इस वीडियो पे बने रहे, अपने साथी तक भी ये वीडियो ज़रूर पहुंचाइएगा। इस वीडियो में साथियों अपन चर्चा करने वाले हैं कि इंग्लिश की जो ऑफिशियल आंसर की है वो कब जारी की जाएगी। दूसरी अपन इसमें चर्चा करने वाले हैं कि पहले कौन से एग्ज़ाम का रिजल्ट आएगा। साथियों आप सबको यानी विदित है कि रीट के एग्ज़ाम से पहले फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड का एग्ज़ाम हो चुका है और उससे पहले और भी यानी संस्कृत डिपार्टमेंट में भी फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड का एग्ज़ाम भी हो चुका है। तो वो रिजल्ट कब आएगा और इंग्लिश रीट का रिजल्ट कब आएगा। और लास्ट में मैं आपको दिखाने वाला हूँ लगभग 2000 वोट का पोल, जिसमें यानी कि सर्वे किया गया है, जिसमें आप अनुमान लगा सकते हो कि कितनी कट ऑफ रह सकती है। और आप कमेंट बॉक्स के अंदर अपने राइट क्वेश्चन और नंबर भी शेयर कर सकते हो। वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि नई वीडियो जैसे ही अपलोड की जाए सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपके सामने पहुंच जाए। तो साथियों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करें कि जो रीट जो पेपर हुआ था 27 फरवरी का, उसकी आंसर की कब आएगी, ऑफिशियल आंसर की कब आएगी। तो देखिए अलग-अलग कोचिंग वालों ने अपनी अपनी आंसर की जारी की है और हर कोचिंग वाले में दो तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जो जिनका आंसर अलग-अलग बता रहे हैं। इससे साथ जो रीट के जो स्टूडेंट है उनमें भी भ्रम पैदा हो रहा है कि कौन सा पर्सन सही माना जाए और कौन से का गलत माना जाए। तो ध्यान रखिएगा, जो अब नंबर बता रहे हैं ज़्यादातर मेरे पास जो आंकलन आया है साथियों, 100 प्लस के जो भी स्टूडेंट्स आए हैं, हालांकि बहुत कम आए हैं, लेकिन जो 100 प्लस के जो स्टूडेंट्स आए हैं उनमें से 90% स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके 101, 102, 103, 104 ऐसे नंबर बन रहे हैं। 90% के जितने भी आए हैं उनमें से ये मान के चलिए बहुत कम आए हैं 100 प्लस के, उनके एक सौ एक, एक सौ दो, तो ये तो मान के चलिए जैसे ही मेन की आएगी, बाई चांस दो परसेंट भी गलत हो गए तो वह सौ से नीचे हो जाएंगे। तो कहने का मतलब यह है कि सौ के ऊपर जो कैंडिडेट रहेंगे बहुत ही नाम मात्र के कैंडिडेट रहने वाले हैं। वो अपने यानी कि सर्वे में भी सिद्ध होगा, वो आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। अब देखिए की कब आएगी और उस की के द्वारा ही की जैसे ही आएगी तो यानी कि एकदम ये आकलन निकल जाएगा कि एकदम एक एग्जैक्ट यानी कि जो कट ऑफ है वो क्या निकलने वाली है। तो देखिए न्यूज़पेपर की यानी कि कटिंग है, लाखों परीक्षार्थियों को आंसर की का इंतजार, नौ लाख दो हज़ार तीन सौ पच्चीस अभ्यर्थियों को यानी कि आंसर की का इंतजार करना होगा, क्योंकि बोर्ड ने क्या कहा है कि अभी दस दिन का समय और लगेगा। तो इसको यानी कि इस न्यूज़ को आए हुए तीन चार दिन हो गए, तो कहने का मतलब अगले सप्ताह में, एक सप्ताह के अंदर अंदर आपकी जो ऑफिशियल की है वो आ जाएगी और उम्मीद है सबका रिजल्ट बहुत शानदार रहेगा। अब आगे दूसरी यानी कि चीज़ देखिए कि सबसे पहले यानी कि कौन सा रिजल्ट आए तब बेटर रहेगा। साथियों देखिए सर्वे क्या कहता है वो ज़्यादा मायने नहीं रखता है, लेकिन आप खुद सोच के देखिए कि रीट से पहले, अब देखिए उपेंद्र यादव जो बेरोजगार यानी संघ का अध्यक्ष है वो और बहुत सारे यानी कि लोग ऐसे हैं वो बार बार इसकी मांग उठा रहे हैं मुख्यमंत्री जी से और शिक्षा मंत्री जी से भी यानी कि उपेंद्र यादव मिले हैं और उन्होंने यानी कि मांग रखी थी मुख्यमंत्री जी से और शिक्षा मंत्री जी से कि क्रम से रिजल्ट जारी किया जाए। जैसे पहले सबसे पहले फर्स्ट ग्रेड की यानी कि भर्ती हुई थी तो उसका यानी रिजल्ट निकाल करके उसकी ज्वाइनिंग दी जाए, उसके बाद सेकंड ग्रेड की, उसके बाद रीट की। अगर ऐसा होता है तो साथियों आप मान के चलिए जो ghelp जो वो बता रहे हैं कि इतनी कट ऑफ रहेगी वो वैसी ही रहेगी, क्योंकि आठ से दस क्वेश्चन का यानी डिफरेंस रह जाएगा। क्योंकि जिनका यानी कि ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जिनका रीट में भी हो रहा है और सेकंड ग्रेड में भी हो रहा है। अगर सेकंड ग्रेड के अंदर सेकंड ग्रेड की पहली ज्वाइनिंग आ जाती है तो वो रीट के अंदर नहीं जाएगा, उसकी पोस्ट है वो यानी कि वो खाली रहेगी और दूसरे यानी कि एलिजिबल कैंडिडेट को मिल जाएगी। और बहुत सारे ऐसे हैं जो सेकंड ग्रेड में नहीं हो रहा है लेकिन फर्स्ट ग्रेड में हो रहा है। तो कहने का मतलब अब देखिए सबसे बड़ा यानी कि फ़ायदा ये होने वाला है अगर, और मुख्यमंत्री जी ने और शिक्षा मंत्री ने आश्वासन भी दिया है कि जैसे यानी कि पहले भर्ती हुई थी उसी के अनुसार रिजल्ट और ज्वाइनिंग दी जाएगी। ध्यान रखिएगा रीट से पहले चार रिजल्ट आने की संभावना है और वो चारों रिजल्ट आ जाते हैं तो मान के चलिए बहुत से यानी कि ऐसे स्टूडेंट जो ghelp यानी कट ऑफ बता रहा है, हालांकि उस पर बहुत कम लोग विश्वास कर रहे हैं, वो कट ऑफ सही साबित होगी, क्योंकि चार बड़े एग्जाम ऐसे हैं जो प्रत्येक साथियों ने एग्जाम यानी कि दिया है। जैसे फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड ये तो हो ही गया, उसके अलावा संस्कृत विभाग में भी फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड की भर्ती हुई थी, आप सबको पता है रीट से पहले हुई थी। तो कहने का मतलब बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनका यानी कि फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड इसके अंदर यानी कि हो जाएगा, और कुछ और है जो बहुत से ऐसे भी है जिनका संस्कृत डिपार्टमेंट में फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड में हो जाएगा। तो कहने का मतलब लास्ट में बचे कौन, रीट के कैंडिडेट्स बचे। रीट के कैंडिडेट्स बचेंगे तो ये मान के चलिए कि जितने जो कैंडिडेट्स हैं जिनके यानी कि एवरेज नंबर भी आ रहे हैं, अस्सी क्वेश्चन के लगभग यानी कि सही जिनके हो रहे हैं, वो भी क्या कर बन, मास्टर बन पाएगा थर्ड ग्रेड का। तो आप देख सकते हो सबसे पहले व्याख्याता और उसके बाद में तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती में हो ज्वाइनिंग, ऐसी मांग उठ रही है। अगर ऐसा हो जाए साथियों, आपको भी यानी कि पुरजोर इसका समर्थन करना चाहिए। ऐसा हो जाए तो बहुत सोने पे सुहागा हो जाएगा और रीट जो यानी कि अभ्यर्थी है उनके लिए फ़ायदा हो जाएगा। बहुत सारे यानी कि कैंडिडेट्स ऐसे हैं सर्वे को देख करके घबरा जाते हैं, अरे सर्वे में कुछ नहीं है, लेकिन आप ओरिजिनल जो हकीकत है उस चीज़ को तो देखिए। सर्वे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, आपके सामने यानी कि सर्वे रख रहा हूँ, उन्नीस सौ वोट पड़े हैं मेरे द्वारा, खुद के द्वारा, यानी कि ये सर्वे अभी भी चल रहा है। आप मेरे चैनल पे Sajid Sir Badet चैनल पे जा कर के सर्वे में भाग ले सकते हो और अपने नंबर है वो बता सकते हो। सर्वे के अंदर देखिए मैंने पर्सन लिया था कि आपके Reet Level 2 English में कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। आप इस सर्वे को देख करके बिल्कुल घबराइएगा मत, मैं आपको एक एक चीज़ यानी कि समझाने वाला हूँ। इसमें से देखिए सौ से पिचासी से नब्बे के मध्य जो बन रहे हैं, लगभग दो हज़ार वोट मान के चलिए, उन्नीस सौ से ज़्यादा वोट है, नौ सौ अट्ठासी लोगों के बावन परसेंट लोगों के यानी कि पिचासी से नब्बे के मध्य बन रहे हैं। उसके बाद नब्बे से पिचानवे के मध्य बीस परसेंट है, मतलब दो हज़ार में से तीन सौ अस्सी लोग ऐसे हैं जिनके नब्बे से पिचानवे बन रहे हैं। उसके बाद देखिए पिचानवे से सौ के मध्य बारह परसेंट है, बारह परसेंट मतलब दो सौ अट्ठाईस, दो हज़ार में से दो सौ अट्ठाईस लोगों के क्या बन रहे हैं, पिचानवे से सौ के मध्य बच रहे हैं। अब देखिए सोलह जो परसेंट है सौ से अधिक, मतलब एक सौ एक से लेकर के आगे तक के जो भी नंबर है एक सौ एक से यानी कि डेढ़ सौ परसेंट तक जिनके सही हो रहे हैं वो तीन सौ चार स्टूडेंट है। तो आप इस एग्जिट पोल से मत घबराइएगा, क्योंकि मेरे पास जितने भी मैसेज आ रहे हैं सौ से अधिक वाले की पहले बात बता देता हूँ। सौ से अधिक वाले में अगर एक सौ दस प्लस की बात करें तो इतने लोगों के मैसेज आए हैं, उनमें से यानी कि दस लोग ज़्यादा से ज़्यादा यानी कि दस लोग ऐसे हैं जिनके एक सौ दस से ज़्यादा बता रहे हैं। वो भी मान के चलिए जब की आएगी तो स्वाभाविक रूप से जो डाउटफुल क्वेश्चन है उनमें यानी कि ये मान के चलिए जो दस बता रहे हैं, एक सौ ग्यारह बता रहे हैं, वो भी एक सौ दस से नीचे आ जाएंगे।
अब बात करते हैं 100 के जो इर्द गिर्द है, मतलब इन 16% में से 304 लोगों में से ये मान के चलिए कि 290 लोग के करीब जिनके नंबर आए हैं 101, 102, 103, 104, 105 ऐसे आए हैं, मतलब 290 के लगभग, यानी 101, 102 ऐसे आ रहे हैं। तो ये तो आप समझ सकते हो स्वाभाविक रूप से को जो 101 बता रहे हैं, 102 बता रहे हैं, 2% गलत होते ही वो 97, 96 के करीब पहुंच जाएंगे। तो आप इस सर्वे से मत घबराइए। वैसे ही 95 से 100 के मध्य वाले बात करें, बहुत अच्छी पोजीशन है 95 से 100 वाले के बारह परसेंट ही तो है। तो कहने का मतलब 100% तो ये मान के चलिए, ये जो 16% दिख रहा है 16% ही नहीं रहेगा, 7 से 8% लोगों के ही 100% रहेंगे। 95 से 100 के मध्य वाले जो हैं 12% आ रहे हैं, तो कहने का मतलब ये 12% से घट जाएंगे। और ये मान के चलिए 95 से 100 के मध्य भी, यानी कि और 90 से 95। अब देखिए कई ऐसे हैं कि 85 से 90 में 52% आ रहे हैं तो हमारा नहीं होगा। बिल्कुल मत घबराइए, क्योंकि आपका जो रिजल्ट है अलग-अलग कैटेगरी की अलग-अलग सीट है, अलग-अलग यानी कि सीट के अलग-अलग यानी कि अलग-अलग जो कैटेगरी है उनके हिसाब से पोस्टिंग है। तो आप घबराइएगा मत। 85 से डब-, लेकर के यानी कि 100 प्लस तक जिनके नंबर बन रहे हैं वो सारे के सारे दौड़ के अंदर है। आप यकीन मानिए, हालांकि सर्वे है और ये सर्वे 2000 लोगों का ही है, बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने सर्वे में भाग नहीं लिया है। तो आप मान के चलिए 85 से 80 मान के चलिए, मेरा तो आंकलन ये है कि जिनके 80 नंबर आ रहे हैं वो क्या है, इस परीक्षा के अंदर इस दौड़ में शामिल है। और गॉड से यही प्रेयर करता हूँ कि जिनके 80 नंबर या इससे ज़्यादा आ रहे हैं सब के सब सिलेक्ट हो। इसी की आशा के साथ आप सबसे विदा लेता हूँ। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। Thank you very much.